हेलो एवरिवन, वेलकम अगें टू लर्ण प्रिदेतिमन, तो हम लोग कर रहे हैं, NCRT में जो हमारा राजी स्थान की बुक स्कूल में चल रही है, इस वक्त उसके कुशन अंसर कर रहे हैं, क्लास एर्थ के, जिसमें हमने फर्स्ट चैप्टर और सेकंड चैप्टर के कुशन आंसर कर लिये हैं, आप लोगोंने देख भी लिये होंगे और लर्ण भी कर लिये होंगे, ठीके, वीडियो को स्टार्ट से एंड तक देखिए, ताकि आपको सारे कुशन जो हैं, वह याद हो सकें, और सबसे पहले मैंने आपको बताया था चैप्टर पढ़िए, उसके बा प्रियासों से आगे बड़ी, राजिस्थान के एकी करण की प्रक्रिया किसके प्रियासों से आगे बड़ी, तो लॉड लिन लित्गों के आदेश पर, 1949 इसवी में आगे बड़ी थी, तो वाई सराय जो लॉड लिन लित्गों थे, उनहीं के आदेश पर राजिस्थान एक कितनी रियासतें थी कितने ठिकाने थे और कितने केंदर शाशित प्रदेश थे तो एकी करण से पूर्व राजिस्थान में 19 रियासतें थी तीन ठिकाने थे कुसलगड लावा और नीमराना तो यह मैंने आपको याद करवाया था नकल के नाम से ना से नीमराना का से कुशलग और ला से लावा ठीक है नकल से ये तीन ठिकाने जो है वो आपको याद हो जाएंगे और एक केंदर शाशित प्रदेश था अजमेर मेरवाड़ा एक ही करन से पूर्वराजिस्थान की 19 रियासतें कौन-कौन से थी तो यहाँ पर 19 रियासतों के नाम जो है वो आप देख लें जैपूर, चोदपूर, उदैपूर, बीकानेर, पूंदी, कोटा, थौलपूर, भरतपूर, अलवर, ढूंगरपूर, परताबगड, पांसवाड जालावाड, करोली, शाहपूरा, शिरोही, टौंक, जैसलमेर और किशनगर ठीक है तो आप ऐसे इनको याद रखिए मैप आप लोगोंने अब तक तो याद कर लिया होगा कौन सा जिला कहां पर है राजिस्थान एकी करन का प्रथम प्रयास किस रियासत के शाशक ने किया तो कोटा के जो शाशक थे महाराव भीम सीन इन्होंने सबसे पहले प्रयास किया था एकी करन का नेक्स्ट देखिए, question 5, राजिस्थान का एकी करण कितने चरणों में पूरा हुआ, तो यह साथ चरणों में जाकर पूरा होता है, ठीक है, याद रखिएगा, राजिस्थान का एकी करण साथ चरणों में पूरा हुआ, मतस्य संग का गठन कब किया गया, तो सबसे पहला जो चरण था वह था मतस्य संग, तो इसका जो गठन है वह किया गया, 18 मार्च 1948 को, याद रखिएगा, राजिस्थान के एकी करण में साथ चरणों में प्रक्रिया पूरी होती है, पहला चरण मतस्य संग, दूसरा पूर्वी राजिस्थान, तीसरा संयुक्त राजिस्थान, उसके बाद चौथा व्रहद राजिस्थान, पांचवा संयुक्त व्रहद राजिस्थान, छटा जो था वह है राजिस्थान संग और साथवा जो है अंतिम चरण वर्तमान राज यहाँ पर अलवर जो है राजधानी रही मतस्य संग भी मतस्य संग में राज प्रमुक और प्रधान मंत्री किसे नुक्ट किया गया तो देखिए मतस्य संग से जो है कोशन आपके एकजामें पूछा भी गया था ठीक है और रीट है second grade है first grade है तो वहाँ पर राजिस्तान के ए किरन से एक कुश्चन तो हर बार पूछा ही जाता है तो अभी देखिए जो एकजाम हुआ था फायर मैन का तो वहाँ पर भी आप देखिएगा कि राजिस्थान का जी के जो है वो इन पूर्वी राजिस्थान का गठन कब किया गया? पूर्वी राजिस्थान में कौन कौन से जिले शामिल किये गए? पूर्वी राजिस्थान में कोठा को राजधानी बनाया गया था और यह दूसरा चरण था राजिस्थान एकी करण का? पूर्वी राजिस्थान में राज प्रमुक और प्रधान मंत्री किसे बनाया गया? तो आपको राजिस्थान के एकी करण की प्रक्रिया में तीन बातें बहुत अच्छे से याद रखनी हैं एक तो जो है चरण का गठन कब किया गया? दूसरा कौन-कौन से जिले इसमें शामिल किये गये और तीसरा राज प्रमुक और प्रधान मंत्री किसे बनाया गया? तो पूर्वी राजिस्थान में राज प्रमुक बने कोटा के भीम सिंग और वहीं पर प्रधान मंत्री बने गोकुल लाल असावा संयुक्त राजिस्थान कब बना तो ये तीसरा चरण था संयुक्त राजिस्थान तो इसका गठन 18 अप्रेल 1948 को किया गया था संयुक्त राजिस्थान का गठन 18 अप्रेल 1948 को किया गया था संयुक्त राजिस्थान में कौन-कौन से जिल्ले शामिल किये गए संयुक्त राजिस्थान में कौन-कौन से जिल्ले शामिल किये गए संयुक्त राजिस्थान में राज प्रमुक और प्रधान मंत्री किसे बनाया गया तो यहां पर राज प्रमुक जो है वह है मेवाड के भूपाल सिंग जो महाराज के उन्हें बनाया गया और प्रधान मंत्री मानिक के लाल वर्मा को बनाया गया था संयुक्त राजिस्थान का उद्गाटन किसने किया तो यहाँ पर मेवाड को मिलाया गया था पूर्वी राजिस्थान में तो यहाँ पर पंडित जवाहरलाल नहरू को उद्गाटन के लिए बुलाया गया था व्रहद राजिस्थान कब बना? व्रहद राजिस्थान जो की चौथा चरण है राजिस्थान एकीकरन का तो इसका गठन किया गया 30 मार्च 1949 को ठीक है? याद रखिए 30 मार्च को हम राजिस्थान का स्थापना दिवस मनाते हैं नेक्स्ट दिखिए कुशन 18 है राजिस्थान दिवस कब मनाया जाता है तो राजिस्थान दिवस जो है वह 30 मार्च को ही मनाया जाता है व्रहद राजिस्थान में कौन से जिले शामिल किये गए तो राजिस्थान दिवस हम क्यों मनाते हैं क्योंकि इस चरण में व्रहद रियासतों को शामिल किया गया था ठीक है इसी लिए से व्रहद राजिस्थान कहा गया और इसी दिन जो है हम स्थापना दिवस मनाते हैं राजिस्थान का 30 मार्च को तो यहां पर जैपुर, जोधपुर, भीकानेर और जैसलमेर तो ये सबसे बड़ी रियासतें थी इनको संय राजिस्थान में मिलाया गया व्रहद राजिस्थान में राज प्रमुक और प्रधान मंतरी किसे बनाया गया तो यहां पर राज प्रमुक जो है पीरालाल सास्त्री को बनाया गया व्रहद राजिस्थान का उदगाटन किस ने किया तो बड़ी बड़ी रियास्त ने शामिल की गई थी तो यहां पर उदगाटन जो है वो सरदार बल्लबाई पटेल ने किया था याद रखें व्रहद राजिस्थान 30 मार्च 1949 को गढ़न हु जैपूर जोदपूर विकानेर जैसल मेर को संयुक्त राजिस्थान में मिलाया गया और यहां पर उदगाटन के लिए सरदार बल्लब भाई पटेल को बुलाया गया संयुक्त व्रहद राजिस्थान कब बना संयुक्त व्रहद राजिस्थान जो की एकी करण का पाँचमा चरण कहलाता है तो इसका गठन 15 मई 1990 को किया गया था संयुक्त व्रहद राजिस्थान में कौन-कौन से जिल्ले शामिल किये गए संयुक्त व्रहद राजिस्थान में कौन-कौन से जिल्ले शामिल किये गए तो इसमें मतस्य संग को व्रहद राजिस्थान में मिला दिया गया ठीक है मतस्य संग को हमने अभी तक कहीं पर भी नहीं मिलाया था जहां अलवर, धौलपूर, भरतपूर, करौली ये चारो जिले जो हैं वो अलग थे तो इनको भी व्रहद राजिस्थान में मिला दिया गया राजिस्थान के एकी करण में छटवा चरण कौन सा है तो याद रखिए राजिस्थान के एकी करण का जो छटवा चरण है वह राजिस्थान संग कहलाया ठीक है राजिस्थान का गठन कब किया गया तो 26 जनवरी 1950 को राजिस्थान संग या राजिस्थान का गठन जो है वह है 26 जनवरी 1950 को किया गया और ये छटवा चरण था राजिस्थान का एकी करण का अंतिम चरण का गठन कब किया गया तो अंतिम चरण में वर्तमान राजिस्थान हमारा आ जाता है सामने और ये सात्वा चरण था जो की एक नवंबर 1956 को इसका गठन हुआ तो याद रखें कि 18 मार्च 1948 से राजिस्थान का एकी करण जो है वो प्रारम होता है और 1 नवंबर 1956 को पूरा होता है राजिस्थान के एकी करण में जो सात्वा चरण था उसमें कौन-कौन से जिले शामिल किये गए तो यहाँ पर अब जो है आबू और देलवाड़ा जो की छटे चरण में इनको नहीं मिलाया गया था शिरोही को मिला दिया गया था आबू देलवाड़ा को छोड़ कर तो साथवे चरण में आबू देलवाडा को मिला दिया गया, केंदर शाषित प्रदेश जो अजमेर मेरवाडा था उसे मिला दिया गया, मंद सोर का सुनेल टपा जो की मद्य प्रदेश के शेतर में आ रहा था उसे मिलाया गया, जिससे एकी करण की प्रक्रिया पूरी हो गई तो यहां पर हमने थर्ड चेप्टर जो है आधुनिक राजिस्थान का निर्मान इसके हर कोश्यन जो है वो कर लिये हैं जितने भी पहराग्राफ में जितने भी कोश्यन बन सकते थे वो सभी मैंने यहां दे लिये हैं कुल मिलाकर 27 कुश्टन जो है इस चैप्टर में से निकल कर आए हैं बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है बहुत बहुत ज़्यादा आप लोग एक भी कुश्टन जो है वो मिस ना करें मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में चैप्टर 4 के साथ जो इस जनसंख्या से सम्मधित होगा थेंक यू